हेलो एवरीवन, डिस्कस कर रहे हैं आज अपन मेथड ऑफ एनालिसिस के बारे में। ओके, ये जो टॉपिक है वो pharmaceutical analyse B analysis B pharm first semester and MSc third semester के लिए है। ये जहाँ पे उनके एनालिटिकल केमिस्ट्री आती है सब्जेक्ट, उसमें एक टॉपिक दे रखा है मेथड ऑफ एनालिसिस के बारे में। ओके, सो इसको आ, अपन थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली अगर मैं बात करूं आपको मेथड ऑफ एनालिसिस का मतलब क्या है, method of analysis means what, कि किसी भी चीज़ का, चाहे वो केमिकल है या फिर वो ड्रग सब्सटेंस है या फिर कोई कंपाउंड है, उसको एनालिसिस करने के लिए अपन को उसका कुछ एक ऐसा मेथड अप्लाई करना पड़ता है जिससे कि अपन को उसकी प्योरिटी पता चल जाए कि वो कितना परसेंट प्योर है। अगर मैं थोड़ा सा साइंटिफिक लैंग्वेज में जाऊं तो उसका क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव अपन एनालिसिस करते हैं। ओके, क्वालिटेटिव एनालिसिस मतलब क्या कि जो अपने पास जो रिजल्ट आएगा वो जैसे कि नंबर्स में आ रहा है, 99.9% प्योर है, 98%, ये तो हो गया क्वांटिटेटिवली। क्वालिटेटिवली कैसा कि अपन न्यूमेरिकल फॉर्म में उसका परसेंटेज नहीं ला रहे हैं, अपन ये बोल रहे हैं कि हाँ this is component is present in this sample, means ये क्वालिटेटिव जो है हो गया उसका एनालिसिस, मतलब ये सब्सटेंस जो है उसमें प्रेजेंट है। ओके, अगर क्वांटिटेटिव की बात करें अपन तो कैसा रहेगा, जैसे कि अगर क्वांटिटेटिव की मैं बात करूं तो देखो एक तो हो गया क्वालिटेटिव, एक हो गया क्वांटिटेटिव। क्वांटिटेटिव बोले तो जिसमें नंबरिक फॉर्म में अपने पास आंसर आएगा कि भाई इसका एनालिसिस किया मैंने इस ड्रग का, ये इस हिसाब से मेरे पास आया। और क्वालिटेटिव बोले तो जिसमें अपन किसी भी चीज़ बताते हैं, हाँ जैसे कि अपन नॉर्मल शब्द बोल सके ये फेल है, ये सैंपल फेल है, या ये सैंपल ये क्या है, ये सैंपल पास है, है ना, या फिर फेल है या फिर पास है, तो उस हिसाब से उसको अपन क्वालिटेटिव एनालिसिस बोलेंगे। ठीक है, तो पहले के ज़माने में क्या होता था कि जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं थे, इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल नहीं थे, और जो मेथड ऑफ एनालिसिस होता था उसको अपन क्या बोलते थे, क्लासिक मेथड के नाम से। क्लासिक मीन्स जो ओल्ड ट्रेडिशनल मेथड चलते आ रहे हैं अपने उस हिसाब से। तो वहाँ पे बेसिकली अगर अपन देखें तो कौन-कौन से मेथड थे, बेसिकली टाइट्रीमेट्रिक एनालिसिस, टाइट्रीमेट्री है या फिर ग्रेविमेट्री है, जिसमें अपन क्या करते थे उस ज़माने में अपने पास जो है इंस्ट्रूमेंट तो अवेलेबल थे नहीं, तो किसी भी कंपाउंड या कोई भी सैंपल अगर आपके पास आता था तो आप क्या करते थे, उसका केमिकली ट्रीटमेंट करते थे। Chemically treatment in the what कि भाई अगर अपन पास बेसिक सैंपल आया है तो अपन एसिड से उसका टाइट्रेशन कर लेंगे और पता लगा देंगे कि ये एसिड जो है कितने जो है कंसंट्रेशन का है। ठीक है, बेसिक कंपोनेंट है तो उस हिसाब से कर लेंगे। या फिर और एग्जांपल दूं मैं तो जैसे कि कॉम्प्लेक्सोमेट्री टाइट्रेशन है, ठीक है, तो कॉम्प्लेक्सोमेट्री टाइट्रेशन में अपन ने क्या कर लिया कि अपने पास कोई कंपाउंड है वो कैल्शियम ग्लूकोनेट या वगैरह कुछ दूसरा है, तो इसका मतलब उसमें ऐसा कंपोनेंट है जो इसको अपन ईडीटीए के साथ मिलाएंगे तो उसका कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो जाएगा और इस सैंपल को अपन जो है एनालिसिस कर लेंगे।
ठीक है, तो ये सारे के सारे केमिकल ट्रीटमेंट के थ्रू अपन क्या करते थे, उसका मेथड ऑफ एनालिसिस जो है करते थे। मतलब एक ऐसा मेथड डेवलपमेंट करते थे कि भाई इतना ग्राम ये बोरिक एसिड लिया, इतने में डाल दिया, इसको एन ए ओ एच से ट्रीटमेंट कर लिया, ये अपन ने क्या है एक मेथड बना दिया, मेथड ऑफ एनालिसिस का, जिसको कि अपन नॉन इंस्ट्रूमेंटल मेथड के नाम से जानते हैं। यहाँ पे जो मेंशन है, okay, non instrumental method of analysis का मतलब है कि जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट का यूज नहीं होता था, पहले ज़माने में यही होता था। अब क्या हुआ, जैसे जैसे टेक्निक बढ़ गई है वैसे वैसे इंस्ट्रूमेंट आप देख रहे हैं चारों तरफ इंस्ट्रूमेंट ही इंस्ट्रूमेंट हो गए हैं। ओके, तो वो इंस्ट्रूमेंटेशन में अलग-अलग कैटेगरी के अलग-अलग अपन डिवाइडेशन करेंगे और एक-एक को समझेंगे कि ये है क्या। ठीक है, तो first of all classic method की अगर मैं वापस बात करूं तो कितने टाइप के हैं भैया, देखो दो टाइप के हैं। कौन-कौन से हैं? फर्स्ट क्लासिक मेथड में टाइट्रीमेट्री और ग्रेविमेट्री। ठीक है, टाइट्रीमेट्री में क्या, acid base, redox titration, K M N O four के थ्रू अपन करते हैं, precipitation titration, Mohr's method, Volhard's method, non aqueous, जो कोई ड्रग या केमिकल जो वाटर में सॉल्युबल नहीं उसका टाइट्रेशन कैसे करेंगे, उसको नॉन एक्वस टाइट्रेशन बोलेंगे। नॉन एक्वस मीडिया में सॉल्युबल करके उसका एनालिसिस कर लेंगे, मतलब कुछ भी जोड़ तोड़ के अपन उसका एनालिसिस तो कर ही लेंगे। Complexometry, calcium gluconate, magnesium sulphate, इन सब का कर लेंगे। अब क्या हुआ, जैसे जैसे टेक्निक बढ़ी, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी, उसका एनालिसिस जो है क्वालि-, पहले तो क्या क्वालिटेटिव पे डिपेंड कर, क्वालिटी कैसी है, पहले पास है, क्या है, सैंपल है नहीं है, उस पर चल जाता है। अब तो क्वांटिटेटिव भैया कितना परसेंट प्योर है, 90%, 99, 95, कितना, वो बताना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे हो गया ये क्लासिक मेथड में टाइट्रीमेशन और ग्रेविमेट्रिक में अपन जानते हैं जो अपन बेरियम सल्फेट और उसका करते हैं क्रूशिबल में, उसको इग्नाइट करके डाइजेस्ट करके जो बाद में रह जाता है सैंपल उसको टेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये हो गया अपना क्लासिक मेथड, ट्रेडिशनल मेथड जो इसको अपन बोल सकते हैं। और आज भी ये करते आए, ऐसा नहीं है ये अपन लुप्त हो गए हैं भैया कि अब इसको टेस्टों को अपन नहीं करते, ये ही इंपॉर्टेंट है, ये भी करते हैं, बट उसको क्लासिक इसलिए बोला क्योंकि ये सदियों से चलते आ रहे हैं और ये क्वालिटी पे ज़्यादा भी डिपेंड करते हैं, क्वांटिटेटिव पे नहीं। ठीक, क्वांटिटेटिव भी है बट इतना इस पर डिपेंडेंस नहीं है। नेक्स्ट अब बात करते हैं भैया, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ गई है वैसे वैसे सारे के सारे जो मेथड हैं वो कैसे हो गए हैं, मेथड ऑफ एनालिसिस कैसे हो गए हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन पे हो गए, सारा का सारा डिपेंड हो गया भैया इंस्ट्रूमेंट्स पे। इंस्ट्रूमेंट की अगर अपन बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल बेसिकली अगर अपन देखें तो इसको फोर टाइप में अपन ने डिवाइड किया है। फर्स्ट कौन सा है, electro analytical, second spectro analytical, third is chromatography and fourth is other technique. ठीक है, तो अब एक एक को अपन डिस्कस करते हैं। इलेक्ट्रो एनालिटिकल, इलेक्ट्रो एनालिटिकल का मतलब क्या है कि देखिए किसी भी सैंपल को अपन विथ केमिक इलेक्ट्रोकेमिकली, मतलब जिसमें इलेक्ट्रिकल भी है और केमिकल भी है, मतलब कंडक्टोमेट्री देखिए आप, पोटेंशियोमेट्री देखिए, कलरीमेट्री देखिए, कंडक्टिमेट्री में क्या हो रहा है, किसी भी वाटर की अपन को प्योरिटी डिटरमाइन करनी है, ठीक है, तो उसमें अपन कंडक्टिमेट्री ध्यान रखेंगे कि इस वाटर में, इस सॉल्यूशन में कितनी कंडक्टेंस है, उसकी हेल्प से अपने उसके अंदर जो सॉल्यूशन या सॉल्यूट पड़ा है उसकी एनालिसिस करके अपन उसकी जो है मात्रा है, जो भी क्वांटिटी है वो फाइंड आउट कर लेंगे। It is a type of quantitative analysis. Okay, तो इतने सारे इंस्ट्रूमेंट के थ्रू से अपन करेंगे तो उसको अपन इलेक्ट्रिक और केमिकली दोनों मिलके भैया उसको बोलेंगे इलेक्ट्रोकेमिकली Analytical Method. कौन कौन सा है इसमें? Electrogravimetry, conductometry, colorimetry, potentiometry, voltammetry. Okay, next जो है वो आता है स्पेक्ट्रो एनालिटिकल। अब ये स्पेक्ट्रो एनालिटिकल क्या है कि भैया सीधी सी बात है, किसी भी मॉलिक्यूल को, किसी भी, जैसे कि ये मॉलिक्यूल है, ये एक कवेट ले ली मैंने, इसमें कोई मॉलिक्यूल है, कोई भी कंपाउंड है, केमिकल, पीसीएम है, ड्रग है, कौन सा भी है, उसको अगर अपन लाइट से डीलिंग कराएँगे उसको अपन बोलेंगे स्पेक्ट्रोमेट्री। मतलब स्पेक्ट्रो बोले तो लाइट ऑफ मेटल, जिसको डील करा रहे हैं अपन, लाइट से मेटल को डील करा रहे हैं और उससे जो अपन को रेस्पॉन्स मिल रहा है उसको अपन स्पेक्ट्रो Analytical Method बोलेंगे। ठीक है, किसी में भी देख लिया आप, UV spectroscopy, IR spectroscopy, flame photometry, fluorimetry, सारे में अपन क्या कर रहे हैं कि मॉलिक्यूल के ऊपर आईआर लाइट डाल रहे हैं, कभी-कभी यूवी लाइट डाल रहे हैं, तो मॉलिक्यूल मैटर की लाइट के साथ डीलिंग को ही अपन स्पेक्ट्रोमेट्री बोलते हैं। Different different type of spectrometry are available in market. ठीक है, तो कौन-कौन सी उस पर नजर डालते हैं। First spectrometry, spectrofluorimetry, IR spectroscopy, atomic emission spectroscopy, atomic absorption spectroscopy, flame emission, turbidity, colorimetry, ये सारी की सारी क्या है, स्पेक्ट्रोमेट्री के अंदर आती है। तो समझ में आ गई। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं अपन क्रोमेटोग्राफी। अब ये नाम क्या है, क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी का मतलब क्या है कि भैया ये ऐसी एनालिसिस टेक्निक है, जैसे कि सिंपल मैं बता दूं आपको, ये सॉल्यूशन है, इस सॉल्यूशन में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट है, ए है, बी है, सी है। ठीक है, आपके यूजफुल जो कंपोनेंट है वो बी है। अब उसको आप सेपरेट कैसे करोगे कि क्रोमेटोग्राफी टेक्निक लगाओगे। कैसी टेक्निक लगाओगे? क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक, जिसमें मोबाइल फेस और स्टेशनरी फेस के थ्रू अपन बी कंपोनेंट को सेपरेट कर लेंगे कॉलम में, या डिफरेंट डिफरेंट टाइप की paper chromatography, TLC chromatography, different different type की क्रोमेटोग्राफी से। मतलब separation of mixture solute from a individual solute. समझ में आ गई बात? ओके, नेक्स्ट चलते हैं अपन। आ, तो चला क्रोमेटोग्राफी मतलब क्या हो गया, ये देखो जीसी बोले तो gas chromatography, HPTLC high performance liquid chromatography और टीएलसी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी और high performance thin layer chromatography.
ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया भैया। नेक्स्ट चलते हैं अदर टेक्निक के बारे में। कौन कौन सी है? एलिजा टेस्ट जो कि एचआईवी में अपन टेस्ट करते हैं, ये क्या है? इम्यूनो डेफिशिएंसी, जो मतलब इम्यूनोलॉजिकल जो अपन एंटीबॉडी एंटीजन के रिलेटेड जो अपन एनालिसिस करते हैं ना, वो सारी अदर टेक्निक में आती है, है ना। आरटीपीसीआर जैसे कि आप भी आपने कोरोना में भी सुना होगा, आरटीपीसीआर टेक्निक, ये सारी टेक्निक जो है ये अदर में आती है, ठीक है। तो यहाँ तक अपना बेसिक कंसेप्ट वो क्लियर हो गया कि भैया क्लासिफिकेशन ऑफ Analytical Method अब हम कभी नहीं बोलेंगे। क्या है सर? दो टाइप के मेथड हैं, कौन कौन से हैं? एक तो इंस्ट्रूमेंटल्स है, एक नॉन इंस्ट्रूमेंटल, ठीक है। इंस्ट्रूमेंटल में चार टाइप के हैं सर, इलेक्ट्रो, स्पेक्ट्रो, क्रोमेट्रो और अदर टेक्निक। और नॉन इंस्ट्रूमेंटल में क्लासिक मेथड, टाइट्रीमेट्री और ग्रेविमेट्री मेथड, और इसके फर्दर आप डायलेशन जो है डिवाइडेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक अपना मेथड ऑफ एनालिसिस मतलब कितने कितने टाइप की मेथड जो है अवेलेबल हैं वो सारी की सारी अपने आज डिस्कस की। ओके, चलिए तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.